नमस्कार दोस्तों, आशा करता हूं आप सब बहुत अच्छे होंगे। डेट है 4 अगस्त, डिस्कस करेंगे the Hindu newspaper और PIB that is press information bureau का इंपॉर्टेंट Current Affairs. तो लीजिए गाइस स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले बात करते हैं north eastern space application centre के बारे में। तो देखिए इसे ज्वाइंटली मिलकर एस्टैब्लिश किया गया था 2005 में, किसके द्वारा? डिपार्टमेंट ऑफ स्पेस और नॉर्थ ईस्टर्न काउंसिल के द्वारा, शिलोंग में है, बिल्कुल याद रखना। नेक्स्ट बात करें आइडिया के बारे में, पीआईबी में न्यूज में है तो कई बार पूछ लेते हैं कि ये टर्म किससे संबंधित है, किस चीज़ से रिलेटेड है, ठीक है। तो देखिए आइडिया के बारे में बात करें, India digital ecosystem of agriculture, बिल्कुल याद रख सकते हैं। और देखिए पीआईबी का ही एक डाटा है कि प्रोडक्शन ऑफ पल्सेज जो है has been increasing during last 3 साल, याद रखने लायक डाटा है, ठीक है गाइस। नेक्स्ट बात करें ग्लोबल हंगर इंडेक्स का एक डाटा मिनिस्टर ने किसी ने अपने रिप्लाई में बताया गया है। तो देखिए हम यहाँ पे बात करेंगे अच्छे से ग्लोबल हंगर इंडेक्स के बारे में। तो देखिए इसे ज्वाइंटली पब्लिश किया जाता है कंसर्न वर्ल्ड वाइड और वेल्थ हंगर लाइफ के द्वारा, ठीक है गाइज। पहली बार पब्लिश किया गया 2006 में, 2020 में जो ये डाटा रिलीज हुआ था ना, तो ये 15वां एडिशन था रिपोर्ट का। तो याद रख सकते हैं किसी चीज़ को 10 5 15 20 साल होते हैं, क्योंकि कई बार क्या ऑलमोस्ट ट्रेंड बना हुआ है, एक दो क्वेश्चन आपको जरूर देखने को मिलेगा प्रीलिम्स में, ठीक है, जिसको 5 10 15 20 साल होते हैं वैसे टाइप के। अब देखिए इसके बारे में चार इंडिकेटर हैं, under nourishment, child wasting, child stunting, child mortality, ठीक है। अंडर न्यूरिशमेंट की बात करें तो insufficient of calorie, that is under nourishment. Child wasting की बात करें तो अंडर एज ऑफ 5 जो हैं उनकी लो वेट होता है उनमें हाइट के अकॉर्डिंग। चाइल्ड स्टंटिंग के बारे में बात करें तो लो हाइट होती है एज के अकॉर्डिंग, ठीक है गाइस, वही अंडर 5 वाला। नेक्स्ट बात करें रैंकिंग के बारे में, तो देखिए पीआईबी में बिल्कुल मेंशन है 2015, 16, 17, 18, 19, 20 का। तो ये इंडिया की रैंकिंग है। तो कई बार एग्जाम में दे देते हैं कि लगातार रैंकिंग इंप्रूव कर रही है या फिर लगातार 5 साल में लगातार डिक्रीजिंग इन ट्रेंड है। तो आपको ऐसे करके रैंकिंग पता होना चाहिए कि क्या डिक्रीजिंग है, इंक्रीजिंग है या ऐसे स्टेबलाइज नहीं है, है ना, तो पता होना चाहिए इसके बारे में। अब देखिए हमारा एक सस्टेनेबल डेवलपमेंट गोल 2, ठीक है, अगर एसडीजी के बारे में बात करें तो जीरो हंगर 2030 तक ये भी टारगेट है। और देखिए Nepal, Pakistan, Bangladesh, Indonesia last year की जो रैंकिंग है वो इंडिया से इन ये जो कंट्री है ना इनकी अच्छी रैंकिंग है इस इंडेक्स में, ठीक है। क्यों क्या है हमें इस चीज़ के बारे में नहीं जानना, ठीक है। अब देखिए इनिशिएटिव के बारे में गाइस बात करें तो देखिए हमारे देश में हंगर, भुखमरी की समस्या ना आए उसके लिए भी इनिशिएटिव चलाए गए, जैसे ईट राइट इंडिया जो एफएसएसआई के द्वारा। देखिए पहले हम इनके बारे में अच्छे से डिस्कस कर चुके हैं, ठीक है। फिर पोषण अभियान भी है हमारे पास, फिर हमारे पास प्रधानमंत्री मातृ वंदना योजना भी है एक जो सेंट्रली स्पॉन्सर्ड है, बात कर चुके हैं। फिर हमारे पास नेशनल फूड सिक्योरिटी एक्ट 2013 है, इसके बारे में भी बात कर चुके हैं। फिर इंटीग्रेटेड चाइल्ड डेवलपमेंट सर्विसेज जो हैं वो भी हम अच्छे से बात कर चुके हैं। तो ये हमारे इनिशिएटिव है कि भुखमरी की जो समस्या है वो ना पनप पाए, ठीक है, लोगों को इससे बाहर निकाला जाए, ठीक है गाइज। नेक्स्ट बात करें गाइज तो देखिए Animal welfare board of India, तो देखिए इसके बारे में बात करें ना तो बिल्कुल पीआईबी में न्यूज में है ये भी। तो एक स्टेट्यूटरी बॉडी है, एडवाइजरी बॉडी है, सेंट्रल और स्टेट को बिल्कुल एडवाइस देती है एनिमल से संबंधित जो भी इश्यू होते हैं, ठीक है। तो गवर्नमेंट ने ये कहा कि government does not maintain any crime record of animals. और ये कौन रखता है फिर? ये रखता है एनिमल वेलफेयर बोर्ड, मेंटेन करता है इस रिकॉर्ड को, ठीक है गाइज। नेक्स्ट बात करें पीएम किसान संपदा योजना, ठीक है, प्रधानमंत्री किसान संपदा योजना बिल्कुल सेंट्रल सेक्टर स्कीम है, ministry of food processing industry की स्कीम है और इसके कुछ कंपोनेंट है जैसे मेगा फूड पार्क हो गया, कोल्ड चेन मैनेजमेंट हो गया, food safety and equality quality के बारे में ये लोग बात करते हैं, ठीक है। तो ये सब आपको बेसिकली पता होना चाहिए। नेक्स्ट बात करें गाइज तो देखिए आज बिल्कुल पीआईबी में भी न्यूज में है कि रीनेम करने की बात चली हुई है झांसी जो रेलवे स्टेशन है उसको वीरांगना लक्ष्मीबाई, ठीक है, तो प्रपोजल सेंड किया गया है अभी, तो देखते हैं क्या होता है। नेक्स्ट बात करें पीआईबी की, आप नोट करना चाहें तो कर कर सकते हैं स्टार्टअप विलेज इंटरप्रेन्योरशिप प्रोग्राम। तो देखिए स्टार्टअप विलेज इंटरप्रेन्योरशिप प्रोग्राम जो है मिनिस्ट्री ऑफ रूरल डेवलपमेंट का, ये एक मतलब एक सब स्कीम जो है ना, कौन सी सब स्कीम आपने काफ़ी सुना होगा, day N R L M, that is Deendayal Upadhyay वाला है ना, Antyodaya Yojana, national rural livelihood mission वाला डे एन आर एल एम, ठीक है, उसके अंडर में सब स्कीम के तहत ही इसे लागू, मतलब ये चला हुआ है, ठीक है, 15-16 से बात करें तो। नेक्स्ट बात करें गाइस तो देखिए पार्डनिंग पावर आज द हिंदू में न्यूज़ में दिया हुआ है, क्योंकि 433 कैपिटल ए जो सेक्शन है वो न्यूज़ में है, तो हमें पार्डनिंग पावर का पता होना चाहिए कि हमारे प्रेसिडेंट की पार्डनिंग पावर जो है वो आर्टिकल 72 में आती हैं और गवर्नर की बात करें आर्टिकल 161, 161 में आती है। अब देखिए गाइज इसी के साथ अगर आपका कोई भी सजेशन, कोई सुझाव है, नो डाउट आप मुझे कमेंट या मेल कर सकते हैं। मिलेंगे एक नए वीडियो के साथ, तब तक के लिए have a awesome day.